Hello dear friends, welcome back to my new video. आज हम class 11 subject English half yearly exam 2021-22 के क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेक्शन है, उसके अंदर आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि read the following passage and answer the question on the basis of comprehension of the passage. इसका मतलब ये है कि आपको एक जो क्वेश्चन नंबर एक है उसके अंदर आपको एक पैसेज दे रखा है, आपको इस पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। इस पैसेज को पढ़ने के बाद आपको कुल मिला के 11 क्वेश्चन दे रखे हैं, इनमें से आपको किन्हीं 10 क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो ये जो आपका पैसेज है वो कुल कितने अंक का है, वो आपके 10 अंक का ये पैसेज है। अगर आप कौन से भी बोर्ड के स्टूडेंट हो तो आप इस वीडियो को देख सकते हो, क्योंकि सभी बोर्ड के अंदर एनसीईआरटी लागू है। तो यह था आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फिर आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, read the following passage and answer the questions any eight. Question number second है वो भी आपका पैसेज है और इस पैसेज को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इस पैसेज को पढ़ने के बाद आपको 9 क्वेश्चन पूछे गए हैं, इनमें से आपको किन्हीं 8 क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड था वो भी पैसेज पर बेस्ड था। तो आपके इंग्लिश के अंदर क्या होता है, एग्जाम के अंदर ज़्यादा आपके पैसेज ही आते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है, आपके इंग्लिश के अंदर अब की बार ज़्यादा पैसेज ही आएंगे। पैसेज के अंदर आपको कुछ नहीं करना पड़ता है, बस आपको पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ना होता है और आपको जो आंसर है वो उसी के अंदर मिल जाते हैं। फिर आपका question number third, read the following passage and make notes on it, give a suitable title and summary to. आपको एक पैसेज दे रखा है, इसको आपको इसके नोट्स बनाने हैं और इसका आपको एक टाइटल और समरी के बारे में बताना है। तो इसके अंदर आपको दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, इनमें से आपको एक सुटेबल टाइटल देना है और आपको एक शॉर्ट समरी लिखनी है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर चार है कि fill in the blanks choosing the correct alternative any four. जो आपको ये चार दे रखे हैं, इसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको इनमें से किसी एक ऑप्शन को चुनना है। ये वालो जो है, जो आपके क्या है, आर्टिकल भी है, टेंस भी है। तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर चार है। तो इसके अंदर आपको पांच क्वेश्चन पूछ रखे हैं, इनमें से आपको किन्हीं चार क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। फिर आपका पांचवा क्वेश्चन है कि do as directed any four. इसमें भी आपको पांच क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, इनमें से आपको किन्हीं चार क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जैसे पहले क्वेश्चन के अंदर आपको combine the sentence into one using to infinitive, change into negative, change the voice, rewrite using unless in place of if.
पांचवें क्वेश्चन के अंदर rearrange the words to make a meaningful sentence. तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर पाँच है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर छः है read the extract and answer the question based on them. ये आपको एक एक्सट्रैक्ट दे रखा है, इसको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उसके आधार पर आपको एक क्वेश्चन पूछ रखे हैं। और आपको और के अंदर भी क्वेश्चन दे रखा है, अगर आपको वो नहीं आता है तो आप इस और वाले क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर सकते हैं। फिर आपका क्वेश्चन नंबर सात है read the passage carefully and answer the following questions. Question number सात है, जो भी आपका एक पैसेज है और आपको पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और फिर इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। और के अंदर भी आपके ऐसा ही है, एक पैसेज है और इनके क्वेश्चंस के आंसर आपको देने हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है answer the following questions any six. अब आपके जो बुक्स है उनके क्वेश्चंस आंसर स्टार्ट हो चुके हैं। आपको यहाँ पर कुल मिला के सात क्वेश्चंस पूछ रखे हैं, इनमें से आपको किन्हीं छह क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और ये जो क्वेश्चन है वो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। फिर आपको क्वेश्चन नंबर नाइन है answer the following questions any one. ये जो क्वेश्चन है वो भी आपके चैप्टर्स के क्वेश्चन है, इसमें से आपको दो क्वेश्चंस पूछ रखे हैं जिनमें से आपको किन्हीं एक क्वेश्चन को करना है। फिर आपके बी वाले के अंदर भी answer the following questions any one, ये जो दो क्वेश्चन है उनमें से आपको जो एक क्वेश्चन का आंसर अच्छे से आता है उसको करना है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर टेन है answer the following question any two in sixty words. आपको क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, तीन क्वेश्चंस में से आपको किन्हीं दो क्वेश्चंस को करना है जो भी सिक्सटी वर्ड्स के अंदर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है answer the following from prose any one in about सौ वर्ड्स। ये भी आपका एक क्वेश्चन आंसर है, इनके अंदर आपको एक क्वेश्चन करना है कौन सा भी जो सौ वर्ड्स का, मतलब कम से कम दस लाइंस उसका आंसर होना चाहिए। और क्वेश्चन नंबर बारह है explain the sea holiday was her past mine is her laughter और what will happen if it does not rain. ये भी आपके क्वेश्चन आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह है जिसमें आपको क्या करना है, आपको एक water supply will be suspended for eight hours February for cleaning of water tank, write a notice. आपको एक नोटिस लिखना है पचास वर्ड्स के अंदर। और आपको एक और में भी क्वेश्चन दे रखा है, अगर आपको वो नहीं आता है तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। और क्वेश्चन नंबर चौदह है, क्वेश्चन नंबर चौदह के अंदर भी आपको क्या करना है, loud speaker in your locality write a letter. आपको एक लेटर लिखना है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह है write a paragraph in about एक सौ बीस, एक सौ पचास वर्ड्स। आपको एक पैराग्राफ लिखना है कम से कम एक सौ बीस और एक सौ पचास वर्ड्स के अंदर।
जो एक करना है problem of pollution, importance of tree, तीसरा है prize distribution day in our school, चौथा है importance of games and sports. और मैं आपको एक क्वेश्चन दे रखा है, write a paragraph on COVID nineteen using the following inputs. आपको कोविड नाइन्टीन जो अभी हमारा कोरोना चल रहा है उसके ऊपर भी एक पैराग्राफ तैयार करना है। तो इस तरीके से ये आपके कुछ हाफ ईयरली के क्वेश्चंस थे, जो आप कौन से भी बोर्ड के स्टूडेंट हो आप इन क्वेश्चंस को देख सकते हैं। हो सकता है भले आपके थोड़ा पेपर पैटर्न चेंज हो, लेकिन अब की बार आपके एग्जाम के अंदर इंग्लिश के अंदर ज़्यादा पैसेज आने वाले हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें, और ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको आगे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।